shahrukh khan ने अपने करियर में कई सुपरहिट फिल्में दी है। उनकी फिल्मों को बॉलीवुड में माइलस्टोन फिल्मों के रूप में माना जाता है, जैसे कि Dilwale Dulhania Le Jayenge, दिल तो पागल है, kuch kuch hota hai. शाहरुख की ये वो फिल्में हैं जो मैक्सिमम लोगों की Favourite है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि शाहरुख की अपनी पर्सनल Favourite कौन सी फिल्म है? वेल, आपको बता दूं कि वो फिल्म इन तीनों में से कोई भी एक फिल्म नहीं है। कौन सी वो फिल्म है, क्यों फिल्म वो शाहरुख की Favourite है और कैसे उस फिल्म को शाहरुख ने हमेशा अपने दिल के पास रख लिया, ये मैं आपको बताऊंगी कब क्यों और कैसे में। shahrukh khan इंडस्ट्री के मोस्ट विटिएस्ट एक्टर है। उनकी हाजिर जवाबी जैसी है वैसी किसी की नहीं है, लेकिन इसके साथ ही वो बहुत ज़्यादा इमोशनल भी है। यही कारण है कि उनकी जो Favourite फिल्म है वो वो फिल्म है जो उनके इमोशंस से बहुत ही ज़्यादा जुड़ी हुई है। वेल, ये फिल्म है कुंदन शाह की फिल्म Kabhi Haan Kabhi Naa. इस फिल्म में shahrukh khan थे, उनके साथ Suchitra Krishnamoorthi थी, साथ ही इस फिल्म में Deepak Tijori सपोर्टिंग एक्टर के रूप में काम कर रहे थे। और चलिए अब जानते हैं वो रीजंस कि ये फिल्म shahrukh khan की सबसे Favourite फिल्म क्यों है। फिल्म Kabhi Haan Kabhi Naa को shahrukh khan ने उस दिन साइन किया था जिस दिन उनकी एक और बड़ी फिल्म का मुहूर्त था। जी हाँ, मुंबई के होटल ट्यूलिप स्टार में दीवाना फिल्म का मुहूर्त और उसकी पार्टी और मुहूर्त शॉट लिया गया था और उसी दिन वहां पर कुंदन शाह आए थे shahrukh khan को ये फिल्म साइन करवाने के लिए। इस फिल्म का बजट बहुत कम था, यही कारण था कि वैसे स्टोरी के अकॉर्डिंग इस फिल्म में पूरी शूटिंग गोवा में होनी थी, लेकिन कम बजट के कारण मेन पोर्शंस गोवा में शूट कर लिए गए और बाकी के सभी पोर्शंस को मुंबई में पिक्चराइज किया गया उन लोकेशंस पर जो लगता है कि गोवा में है। shahrukh khan इस फिल्म के लीड एक्टर होने के बावजूद जब अपने गोवा के स्केड्यूल पर थे तब वो एक बहुत ही साधारण से रूम में ठहरे थे। वो किसी लैविश 5 स्टार होटल में नहीं ठहरे, बल्कि जिस रूम में वो ठहरे थे उसका रेंट था 160 रुपीस पर डे। इस फिल्म में पहले shahrukh khan Deepak Tijori वाला रोल करने वाले थे और आमिर खान और जूही चावला इस फिल्म में लीड एक्टर्स थे। जहां आगे चलकर आमिर खान ने इस फिल्म के बारे में अपना मूड चेंज कर दिया और उन्होंने इस फिल्म से वॉकआउट कर दिया, वहीं कुंदन शाह ने shahrukh khan को फिर लीड एक्टर में ले लिया और shahrukh khan वाला रोल फिर करवाया गया Deepak Tijori से। और जूही चावला ने भी इस फिल्म से वॉकआउट कर दिया, जिसके बाद Suchitra Krishnamoorthi को लिया गया और फिर जूही चावला का फिल्म में सिर्फ एक कैमियो रखा गया।
ये फिल्म shahrukh khan के दिल के कितनी करीब थी, इस बात का पता इसी चीज़ से लगता है कि इस फिल्म के लिए shahrukh khan किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार थे। इनफैक्ट गोवा की शूटिंग खत्म करने के बाद shahrukh khan जब मुंबई लौट रहे थे तो उन्होंने बिजनेस क्लास की डिमांड नहीं की, वो इकोनॉमिक क्लास से ही ट्रैवल कर रहे थे और उसी फ्लाइट में देवेन वर्मा भी ट्रैवल कर रहे थे जो कि बिजनेस क्लास में थे। वो shahrukh khan को इकोनॉमी क्लास में देखकर हैरान हो गए और उन्होंने शाहरुख से पूछा कि तुम इकोनॉमी क्लास में ट्रैवल क्यों कर रहे हो? तब शाहरुख ने भी उन्हें जवाब दिया कि क्योंकि मेरे पास टिकट ही इकोनॉमी क्लास का है। आप शायद ही जानते होंगे कि Kabhi Haan Kabhi Naa कंप्लीट तो पहले ही हो गई। इनफैक्ट ईयर 92 में इस फिल्म को कंप्लीट कर दिया गया, लेकिन दो सालों तक इस फिल्म को कोई खरीदने के लिए तैयार ही नहीं था। डिस्ट्रीब्यूटर्स का कहना था कि कुंदन शाह कोई भी कमर्शियल फिल्म तो बना ही नहीं सकते हैं। इनफैक्ट अगर बात करें shahrukh khan की तो उस टाइम उन पर भी कोई बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं था। यही कारण था कि बनने के बावजूद ये फिल्म दो साल तक बिना डिस्ट्रीब्यूटर के ही रही। फाइनली जब shahrukh khan की फिल्म बाजीगर और डर रिलीज हुई तब shahrukh khan बहुत बड़े एक्टर हो गए और इस फिल्म को तुरंत डिस्ट्रीब्यूटर्स खरीदने के लिए तैयार हो गए। क्योंकि ये फिल्म बनकर बहुत पहले ही तैयार हो गई थी और बाद में बस इंतजार था कि जैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर मिलेंगे वैसे ही इस फिल्म को रिलीज कर दिया जाएगा। तो इसीलिए इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर को खरीदने के और रिलीज होने के टाइम में ज़्यादा गैप नहीं मिल पाया कि फिल्म का प्रमोशन करा जाए। यही कारण था कि इस फिल्म को प्रमोट करने की एक अलग ही स्ट्रेटेजी अपनाई गई। shahrukh khan खुद मुंबई के गेटी गैलेक्सी थिएटर की टिकट खिड़की पर बैठे थे और वहां पर जो भी लोग टिकट खरीदने आ रहे थे उनको shahrukh khan ने ही टिकट बेचे अपने ऑटोग्राफ के साथ। तो इस तरह से कुछ इस फिल्म को प्रमोट किया गया और अपनी इस फिल्म के टिकट खुद shahrukh khan ने बेचे थे गेटी गैलेक्सी पर बैठकर। सब जानते हैं कि इस फिल्म के रिलीज में बहुत तकलीफ आई थी। यही कारण था कि जब मुंबई में इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर्स मिलने में प्रॉब्लम आ रही थी तब उन चंद लोगों में shahrukh khan भी जुड़े और उन्होंने डिसाइड किया कि दूसरे प्रोड्यूसर्स के साथ मिलकर वो मुंबई का डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे। shahrukh khan अपनी इस फिल्म को बहुत लकी मानते हैं क्योंकि उसके बाद से ही उन्हें बहुत अच्छी फिल्में ऑफर होना शुरू हो गई। यही कारण है कि shahrukh khan ने लाइफ में भले ही कितनी ही बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में क्यों नहीं दे दी हो, लेकिन Kabhi Haan Kabhi Naa फिल्म ही आज तक की उनकी सबसे Favourite फिल्म है जो उनके दिल के करीब है। इस फिल्म से उनके इमोशंस जुड़े हुए हैं।
Kabhi Haan Kabhi Naa फिल्म की कमर्शियल वैल्यू भले ही बहुत ज़्यादा नहीं हो, लेकिन अगर बात करें shahrukh khan की लाइफ की तो उनकी लाइफ में ये फिल्म एक अहम हिस्सा रखती है। यही कारण है कि जब shahrukh khan अपने रेड चिलीज़ के साथ बहुत बड़े प्रोड्यूसर बन गए, तब उन्होंने अपनी इस फिल्म के राइट्स खरीदे और जब shahrukh khan ने इस फिल्म के राइट्स खरीदे तभी जाकर इस फिल्म की कॉस्ट भी रिकवर हुई, यानी कि अपनी फिल्म को प्रॉफिट खुद shahrukh khan ने ही दिया। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। आपको हमारे ये फैक्ट्स कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें, लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana. बात है ईयर 1995 की फिल्म karan arjun की। इस फिल्म में सलमान और शाहरुख को कास्ट किया गया। इससे पहले काफ़ी एक्टर्स को ये फिल्म ऑफर हुई थी, जिसमें से एक थे आमिर खान और अजय देवगन ही। लेकिन फाइनली राकेश रोशन को अपनी इस फिल्म के लिए दो बड़े और बेहतरीन स्टार्स मिल गए, यानी कि सलमान खान और shahrukh khan. स्टार्स तो मिल गए थे, लेकिन इन स्टार्स के साथ राकेश रोशन को एक प्रॉब्लम भी मिली थी। शाहरुख को करना था सलमान वाला रोल और सलमान को करना था शाहरुख वाला रोल। जब इस फिल्म की 15 दिन की शूटिंग खत्म हो गई थी, उसके बाद shahrukh khan ने डायरेक्टर राकेश रोशन को ये बात बताई कि मुझे अपना वाला किरदार पसंद नहीं आ रहा है और मैं सलमान वाला किरदार करना चाहता हूँ। तो राकेश रोशन ने इन दोनों के साथ बैठ के मीटिंग की और इसके बाद इन्हीं के अकॉर्डिंग दोनों के रोल्स को एक्सचेंज किया गया, यानी कि शाहरुख को दिया सलमान वाला रोल और फिर सलमान को दिया शाहरुख वाला रोल। इसके बाद दोनों की बात मानते हुए फिर से फिल्म की शूटिंग को शुरू किया गया। फिल्म की शूटिंग अभी 7 दिन की ही हुई थी कि एक बार फिर से shahrukh khan आ गए राकेश रोशन के पास ये कहने के लिए कि उन्हें तो जो सलमान वाला रोल दिया गया था वो पसंद नहीं आ रहा है, उन्हें फिर से वही रोल चाहिए जिसके लिए उन्हें सेलेक्ट किया गया था। और यही काम सलमान ने भी किया। वो भी राकेश रोशन से सेपरेटली जाकर मिले और उन्होंने भी कहा कि जो शाहरुख का रोल उन्हें दिया गया है वो उन्हें नहीं चाहिए, उन्हें तो वही रोल चाहिए जो वो पहले कर रहे थे। राकेश रोशन ने इन दोनों की बात को सोचा और समझा कि अगर ये दोनों इस तरह से एक दूसरे के रोल्स पर ही नज़र गाड़ते रहेंगे तो इस फिल्म की शूटिंग कभी आगे बढ़ेगी ही नहीं। यही कारण था कि राकेश रोशन ने इस प्रॉब्लम का एक ठोस सोल्यूशन निकाला। Rakesh Roshan as a director problem में फंस गए थे क्योंकि दोनों ही एक्टर्स एक दूसरे के सामने कुछ नहीं बोलते थे, लेकिन अलग से आके राकेश रोशन को अपने रोल्स के बारे में शिकायत किया करते थे। यही कारण था कि उन्होंने इस प्रॉब्लम का एक ठोस सोल्यूशन निकाला। उन्होंने एक दिन सलमान शाहरुख दोनों को एक साथ अपने घर बुलाया खाने पे। जिस वक्त वो डाइनिंग टेबल पर बैठे थे उसी वक्त राकेश रोशन ने शाहरुख और सलमान दोनों को ही कह दिया था कि जो भी होगा आज इस टेबल पर ही फाइनल होगा, किसे कौन सा रोल करना है ये क्लियर कर दो और नहीं भी करना है तो ये भी क्लियर कर दो ताकि मुझे समझ आए कि मैं अपने प्रोजेक्ट को आगे किस तरह से बढ़ाऊं।
तब शाहरुख और सलमान जब एक दूसरे के सामने थे तो उनकी सिचुएशन ही बदल गई और उन्होंने कुछ भी शिकायत नहीं की, बल्कि दोनों ने ये एक्सेप्ट कर लिया कि जो रोल उन्हें इनिशियली दिए गए वही रोल करने के लिए वो तैयार है और उन्हीं रोल से वो खुश है। तो उस तरह से एक डाइनिंग टेबल पर आकर ही शाहरुख सलमान ने क्लियर किया कि वो अपने अपने रोल से खुश है और इस दिन के बाद ही karan arjun फिल्म की एक्चुअल शूटिंग स्टार्ट की गई। वैसे अगर बात करें राकेश रोशन की तो उस टाइम उन्होंने काफ़ी टफ टाइम देखा था शाहरुख और सलमान को मैनेज करने में, क्योंकि सलमान भी एक हिट फिल्म देकर आए थे जैसे कि हम आपके हैं कौन। वहीं अगर बात करें शाहरुख की तो उनकी बाजीगर, डर, दीवाना सभी हिट हो गई थी। दोनों ही बड़े स्टार्स थे, सक्सेस दोनों के सिर में थी और इनसिक्योरिटीज़ भी बहुत थी कि इस फिल्म में कोई भी एक दूसरे से छोटा नहीं दिखना चाहिए था। इसीलिए ये दोनों अपने इस रोल को लेकर इतने ज़्यादा कंफ्यूज थे, जिस कारण राकेश रोशन को प्रॉब्लम देखनी पड़ी। तो कह सकते हैं कि फिल्म में अगर बड़े स्टार है तो इस फिल्म को बड़े डिस्ट्रीब्यूटर्स भले ही मिल जाते हैं, लेकिन इस फिल्म को बनाना उतना ही भारी काम है, जैसा कि राकेश रोशन के साथ हुआ। कब, क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.